दोस्तो आज की वीडियो में हम आपको एक बोलने वाले तोते का वाक्या सुनाने वाले हैं तो आप इस वीडियो को पूरा आखिर तक ज़रू देखे और जल्दी से आप इस वीडियो को एक लैक करके चैनल को भी सबस्क्राइब कर ले क्यूंकि हम आपके लिए बहुत ही प्यारी प्यारी वीडियो लाते रहते हैं प्यारे दोस्तों एक आदमी ने अपने घर में बोलने वारा तोता पाल रखा था तोता वैसे तो पिंजरे में बंद रहा करता था लेकिन फिर भी वो अपने मालिक से बहुत खुश रहा करता था और मालिक का वफ़ादार भी था इसकी वज़ा ये थी कि वो आदमी अपने तोते का बहुत ही ख्याल रखता था रोजाना दफ्तर जाने से पहले वो तोते से मुलाकात करता और वापस आकर सीधा अपने तोते के पास रुपता और उसको दाना पानी डालता उससे मज़े मज़े की बाते करता तोता मालिक की गैर मौजुदगी में उदास रहता और मालिक के घर वापस आने पर बहुत खुश हो जाता था कुछ वक्त गुजरा तो घर में बड़ी तबदिली आ गई उस आदमी ने शादी कर ली और अलग मकान में रहने लगा और जाते वक्त अपने तोते को भी अपने साथ लेता गया तोते की मालकेन यानि उस आदमी की बीवी उसकी गैर मौजुदगी में तोते का खयाल रखती और उससे मीठी-मीठी बाते किया करती थी तो तोता माली की बीवी को देख कर सीठी बजाता तो वो खिल-िला कर हस परती और तोता तो खुशी से निड़ाल हो जाता फिर एक दिन हुआ यूँ कि मालिक के दफ्तर जाने के बाद एक अजनबी आदमी घर में घुस गया और वो आरत उस अजनबी आदमी के साथ सारा दिन कमरे में बन रहती तोता तो हैरान था कि भला ये कौन है जो पहली बार उनके घर के अंदर आया है और उसकी मालिक के साथ कमरे में घुस गया और फिर ये मामूल बन गया यानि अक्सर यही होने लगा जैसे ही मालिक दफ्तर को चला जाता तो वो आदमी घर में आ जाता और औरत के साथ सारा सारा दिन बाते करता और अजीब अजीब हरकते करता और फिर दोपर के वक्त वापस चला जाता उस आदमी के आने से वो खूबसुरत मालकिन तकरीबन तोते को भूल चुकी थी अपनी मालकिन की तवज्जो ना पाकर तोता उदास और परिशान रहने घबरा गया उसको नहीं पता था कि ये तोता अच्छी तरह से बोलना भी जानता है वो औरत भी परेशान हो गई उसने सोचा कि अगर तोता ये सब बाते मेरे शोहर को बता दे तो मैं उसको क्या जवाब दूँगी औरत ने तोते से कहा ये मेरा भाई है तोता ये समझ रहा थ था कि मालकी जूट बोल रही है लेकिन वो खामोश हो गया उसको ये बात समझ आ चुकी थी कि वो उसके मालिक को धोखा दे रही है उसका दिल बूझ गया और वो खामोश रहने लगा कई बार उसने सोचा कि मालिक को बता दे कि उसकी गैर मौजूदगी में एक अजनभी सक घर में आता है और सारा दिन उसकी बीवी के साथ गुजार कर दोपहर के बाद चला जाता है लेकिन वो आपने मालिक को उदास और परिशान नहीं करना चाहता था वैसे भी जिस दिन से तोते ने उस अजनभी से सवाल पूछा था उस दिन के बाद वो आदमी घर के अंदर आता था और खूबसूरत मालकिन ने दोबारा तोते के साथ वक्त गुजारना शुरू कर दिया यानि उससे बाते करने लगी और तोता सारा दिन चहकता रहता लेकिन एक दिन आचानक वो ही अजनभी फिर से उसके घर आया और पहले की तरह मालकिन के साथ उल्टी सीधी हरक पते करने लगा और ये देखकर तोते को सदीद गुसा आ गया उसने चिला कर उस आदमी से कहा कि वो बदबख्त आज में अपने मालिक को बता कर ही रहूंगा कि तुम उसके घर आकर उसकी बीवी से बुराई करते हो आदमी तोते से बोला फिक्र ना करो तुम्हारा बंदो इन से मिन्नते करने लगा कि उससे छोड़ दे लेकिन माल किन ने उस अजनवी से कहा कि इस तोते को विराण जगह पर ले जाकर मार डालो आज के बाद ना ये घर में रहेगा और ना हम को इससे कोई खतरा होगा अजनवी बैग को लेकर रवाना हो गया तोता बैग में अपने सोहर के दफ्तर जाने के बाद अपने आसिक को घर बुला कर मूँ काला किया करती थी। उसको याद ना रहा कि घर में मौजूद तोता इंसानों की तरह बोलना जानता है। लेकिन जिस दिन तोते ने उस औरत के आसिक से सवाल किया था, तो औरत को खत्रा महसूस हो गय कि तोता बहुत जल्द अपने मालिक को मेरी कर्टूद बता देगा उसने अपने आसिक के साथ मिलकर तोते को रास्ते से हटाने का फैसला कर लिया था चलते चलते वो अजनबी जंगल में पहुँच गया उसने तोते को बैग से निकाल कर कहा कि हमारी तुम से कोई दुस्मनी नहीं है मगर तुम को मारना मेरी मजबूरी है वरना तुम हमारे मिलने का राज उस औरत के शोहर को जरूर बता देते तोते ने अजनबी से कहा मैं खुद पिंजरे से आजादी चाहता था अगर तुम मुझे आजाद कर दो तो फिर मुझे क्या जरूरत है कि मैं दोबारा कैद में जाओं मैं इस जंगल में आजाद जिंदगी गुजारना चाहता हूं आदमी को तोते की बात में वजन महसूस हुआ उसने तोते को मारने के वजाए आजाद कर दिया और वापस अपने घर चला गया तोता वहां से उड़ा और अपने घर वापस पहुँचकर दरख्त पर छुपकर बैढ़ गया साम को मालिक दफ्तर से वापस लोटा तोते को फिज़रे में मौजुद ना पाकर उसने अपनी बीवी से पुछा तो बीवी ने जूट बोल दिया कि उसने दाना डालने के लिए पिंजरा खोला लेकिन तोता जट से उड़कर भाग गया तोते का मालिक ये सुनकर रो पड़ा और कहने लगा मैं तो इतने सालों से उसको वफदार साथी समझता था लेकिन वो मुझे धोखा दे गया जानवरों और परिंदों में वफा होती ही नहीं तोता ओपर पेर पड़ बैटकर चुप चाप ये सारा माजरा देख रहा था उसकी बीवी अपने सहर को कमरे में लेकर गई तोते का यकिन पुखता होता चला गया कि मालकिन बदकार है अगली सुभा जब तोते का मालिक दफ्तर रवाना हुआ तो तोता उसके पीछे पीछे उड़ता गया उसके दफ्तर को देखकर घर वापस आकर पेर पर बैट गया थोड़ी देर के बाद वही अजनवी आया और मालिक की वीवी को लेकर कमरे में चला गया जब तोते ने देखा कि दोनों कमरे में चले गए हैं तो तोता जल्दी से उड़ा और अपने मालिक के दफ्तर पर जाकर कमरे की खिरकी पर बैट गया उस आदमी ने जब अपना तोता देखा तो हैरान रह गया, वो जल्दी से उठा और तोते के पास गया लेकिन तोता उढ़कर बाहर चला गया आदमी उसके पीछे-पीछे और तोता आगे-आगे चलता जा रहा था आदमी हर सूरत तोते को पकड़ना चाहता था लेकिन वो हाथी नहीं आ रहा था चलते चलते वो तोता अपने मालिक के घर की दिवार पर आकर बैट गया तो आदमी बहुत खुश हुआ कि उसका तोता वापस अपने घर पहुँच गया है लेकिन मसला ये था कि उसको पकड़ा कैसे जाए आदमी तोते के पीछे ही अपने घर की दिवार पर चड़ गया तोता दिवार से जाकर सीधा कमरे के दरवाजे के पास बैट जाता है आदमी बाहर से उतर कर तोते के पीछे कमरे में दाखिल हुआ तो आगे जो मनजर उसको नजर आया वो मनजर देखकर तोते को वो भूल गया, क्योंकि उसकी जान से भी ज्यादा प्यारी बीवी गलत हालत में किसी अजनभी के साथ बिस्तर पर मौजूद थी, तोते ने अपने मालिक को सारी सचाई दिखा कर नमा खाने का हक अदा कर दिया था, आदमी ने अपनी बीवी को तल कि तोते ने धोखा दिया है, लेकिन असल में तू उसके साथ तोते ने नहीं, बलके खुद उसकी बीवी ने धोखा किया था, प्यारे दोस्तों, उम्मीद करती हैं कि आज का ये दिल चस्प वाक्या आपको पसंद आई होगी, इस वीडियो के बारे में आप अपनी क्या र झाल